हेलो दियर स्टूडेंस आज की इस वीडियो लेक्चर में हम बूक्किपिंग एन अकाउंटेंजी का चाप्टर नमबर वन का प्राक्टिकल प्रॉब्लम नमबर फाइ सौल करने वाले तो इसका एक्स्प्राइशन स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगी कि अगर अब भी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करकर बेल अकन बटन को प्रेस कीजिए ताकि आप पोई भी लेटेस वीडियो मिस न सब्सक्राइब करते हैं तो यहां पर भी पहले को रीड करेंगे क्या बोला है और क्या-क्या यहां पर हमें इन्फॉर्मिशन दिये वे तो सुचेता और गायतरी यह दोनों पार्टनर्स है और इनका जो प्रॉफिट शेरिंग रेश्यों है वो थ्री इस्टो टू का मतलब एक जनको तीन हिससे मिलेंगे और एक को दो हिससे टोटल फाइब पार्ट्स होंगे फ्रैक्षन आप लोगों ने सीखा ही है यह लोवर सेक्षन में तो यहां पर त्री इस्टो टू का मतलब होगा थ्री अपॉन फाइब रॉपन फाइब फाइब एडिशनल तो यहां पर आप देखोगे कि जो ट्राइल बैलेंस अमाउंट है इस तरीके से हमें दिया हुआ है तो हमें थोड़ा सा इस टाइप के जब ट्राइल बैलेंस आती है तो थोड़ा से ध्यान से बाइफर केशन करना होता है एक दियान रखना है कि जो क्रेडिट साइट के बैलेंस रहे जाते हैं वह कोई भी प्रॉफिट लॉस अकांट में जा रहा है तो उनके प्रेडिट साइड में जाएंगे अगर हम डेबिट में लेकर जाते हैं उनको तो पर हम सब्रेक्शन का काम करते हैं माइनस करने का यहां पर अभी हम दिखेंगे क्या क्या दिया हुआ हमें उसके अकॉर्डिंग लिए हम करेंगे तो पॉर्चेस जो होता है वो ट्रेडिंग अकांट के डेबिट साइड में जाएगा अब तक आपको हैबिट भी हो गई तो यहां पर इसमें हम क्यापिटल अकांट को सेपरेटली नहीं बनाएंगे क्योंकि आगे हम रीड करेंगे तो यहां पर कोई एक्स्टा एजस्मेंट ज्यादा है नहीं जो भी नेट प्रॉफिट मेलेगा हमें हम उसे आड करने वाले बस उतना ही है तो हम डिर्क्ली यहां पर केंडर में लिक्ता से एकंडर में इसको कर लेंगे एक्स्टाइद आए और जमय में जो हम तक has its certificate अब लेकर है इन्टस आने करिद्टेंट करेंगे लिखेंगे दिया हुआ है इसे हम trading account के debit side में लिखेंगे bills receivable को हम asset scandal में लिखेंगे then bills payable प्रेडिट side में दिया हुआ है kभी-kभी bills receivable and bills payable जैसे data and creditors दिया उस तरीके से भी देते हैं तो हमें ध्यान में लखना है कि debit का balance है वह B R का होता है bills receivable का होता है 22000 and bills payable का जो है वो 27,300 लिपिट के अंडर में लिखना है यह डिसकाउंट दिया है जो हमें partners profit and loss account के credit side में हम लिखेंगे क्योंकि credit balance दिया है discount का दिल मोटी power दिया है तो trading account के debit side में हम मोटी power लिखेंगे custom duty दिया है trading account के debit side में हैगा यहाँपर interest दिया हो credit balance दिया है तो हम ट्रेडिंग एकाउंट के डेबिट साइड में लिखते हैं और जब भी आन प्रडाक्टिव आ गया अन प्रडाक्टिव तो मतलब हमें प्रॉफिट एन लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में लिखना है इसको 3000 जो एमाउंट दिया हुआ है देन ऑडिट फीस प्रॉ सुचिता्स वोन यह पाट्नर का लोन है सुचिता का लोन है हम लाबРЕट इसकेंडर में लिखither देगे operators दिखाllen के इनवेसमेटे हैं हमें 애itsu दिखिंगे में लिखना है नौ यहां पर हमें अडिशन वेर्या इजिशनल असे दिया है मतलब adjustments दिए हैं तो सबसे पहला adjustment जो ह पर दिया वो स्टॉक को लेकर है कि स्टॉक ऑन 31 मार्च 2019 तो इस नथिंग बट क्लोजिंग स्टॉक यह जो है वह वह लोजिंग स्टॉक है तो वहां पर रहें कुछ फ्री में रिसीव होते हैं तो यह तरिके से बाहर चलेगे बिजनस से और दूसरा एफेक्ट जो है प्रॉफित लॉस्ट के डेबिट साइड में हम एडविटिस्मेंट करकर दिखाने वाले तो यह एडवांस में पिमिंट किया गया है तो यह एसेट्स के अंडर में लिखेंगे 500 और आमें ट्रेडिंग अकाउंट के डेबिट साइड में जो मोटी पावर हम प्रेजन करने वाले हैं उसमें से हमें क्या करने हैं इसको माइनस करना तो एक टिक माक हम कर लेंगे ताकि हम एक लाइन लीव करें और हम इनर कॉलम में इस अमाउंट को लिखें हमें एक इंडिकेशन मिल जाता है उससे देन फूर्थ यहां पर दिया है डेप्रेशेट बिल्दिंग एड़ रेट फाइट परसंट पांच टका पांच परसंट से बिल्दिंग जो है वो डेप 3,5% आज दिकरर हमें परविट इकोंट का पांच पांच अमें ठीट मुआट पर दिफांच यहां बहुत ऑपतकेशन में आप लोगों को इसको स्टार मार करके रखना है और इसकी अच्छी खासी प्राक्टिस कर लेनी है ठीक है यहां पर क्या बुला राइट फिफ्ट एजस्मेंट में बुला राइट ऑफ 2000 फॉर बेड़ेप्स एं मैंटेन आर डीडी एट 3% और डेटस तो अभी तक हम लोगों लेकिन यहां पर आप देखोगे कि सिखत एज्जिस्मेंट जो दिया है वह बिल्स रिसीवेबल इंक्लुडेड डिजॉनर दॉब बिल 4,000 का डिजॉनर का बिल उसमें इंक्लुडेड है चार घजार का डिजॉनर का तो इस केस में हमें क्या करना उटा है ये बिल्स हमें साइन करकर देता है बंदा जो हमारा कस्टमर है कि फ्यूचर में मैं पैसा दूंगा तो इसमें 22,000 का में यहां पर बिल्स रिसीवेबल में से हमें यहां से माइनस करना है 4,000 रुपीस जो कि हमारा साथ ही 4,000 को क्या फम 9,000 को सचेत इंगाहितरी माप टर टकार कि नहीं पर दिएगी तो यहां पर त चिह में ऑगल द करके भी और को लेकर और दूसरा जो आएगा यहां पर RDD का आएगा और एक बेड़िप्स का एगा तो टोटल इन ओल त्री एजिस्मेंट्स डेटर पे आने वाले हैं तो इसके अकॉर्डिंगली हमें स्पेस लीव करना है तो यह हो गया हमारे सारा सबसे पहले हमें करना क्या होता है कि ज क्लियर कट दिखाने वाली कोई आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी बस आपको याद रखना है जब भी बिल्स रिसीवेबल डिजॉनर्ड होता है तो डेटर में सबसे पहले आड़ कर दो बिल्स डिजॉनर्ड का अमाउंट जो भी बिल्स डिजॉनर्ड हुआ उतने का अमा बाकी कामें बिल्स डिजॉवेबल में से माइनस करना तो लेट्स बिगिन विद दसलूशन नाओ यह बाइफर केशन था आप लोग क्या है कि बाइफर केशन कर लेने से एक तो हमें आइडिया हो जाती है एर रोने की चांसे कम होते हैं हमें पता होता है कि काप कौन सा एज आप पर्मेंट बना सकती हो सबसे पहले यहाँ पर आता है ओपनिंग पनें स्टॉक करना करो यहां पर लेके चोंड़ सबसे प Алवा करaráं पर आपके लोगों की सामने च्राथ मोदी एक राए कर आफकान आपकी सामने आपके सामने आपके सामने अगर आप मेरे साथ सॉल नहीं करें तो भी टेक्सबुक सामने रखें बाइस से इनर कॉलर में लिखना है आउटर में इसको लिख सकते हैं हम इवन यह अमाउंट को आउटर में क्योंकि पॉचसेस पर तो कोई अजस्मेंट हमें दिखाए नहीं दिया था तो चलो इमीडेटली हम आउटर में दिखा देते हैं सेल्स का भी अमाउंट हम आउटर में दिखा देते हैं कोई रिटन्स वगरे का केस नहीं है तो 1,85,500 इसके बाद में वर्क्स मैनेजर हमें सैलरी दिख रही है तो वह हमें क्या करना है ट्रेडिंग अकाउंट के डेबिट साइड में टू वर्क्स मैनेजर्स सैलरी हम लिख सैलरी देंगे अमाउंट जो आएगा वह यहां पर 2,300 का हमें आउटर कॉलम में दिखा देना है फिर हम देखेंगे यहां पर पर कैपिटल जीए तो कैपिटल जैसे मैंने यहां पर पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट नहीं बनाया और यहां पर हम कैपिटल करकर हेडिंग देदेंगे capital account और inner column में amount लिकेंगे सुचिता का capital balance जो है वो inner column में 75,000 and one line leave करेंगे फिर गायतरी का capital amount जो दिया है में 40,000 फिर one line हमें leave करना है कोई भी profit loss जो भी होगा हुगा add and subtract करने के लिए next यहाँ पाद यह opening stock का balance 18,700 तो trading account के debit side में 18,700 हम दिखा देंगे इस तरीके से 18,700 यह जरत मुझे 65,000 के accordingly लिखना चाहता अच्छा होता total करने के तापे mistake नहीं होगी तो आपको careful रहना कि यूनिट्स के यूनिट्स के यूनिट्स 10 के या 10 अंडिर्स के या 100 ताकि वो जब आपको रहो तो आपको आसानी से आप टोटल कर पाओ कोई confusion नहीं अराइज हो देन नेक्स दिया हुआ है यहाँ पर डेटर्स का हमें लिख देना है space लिखाना है तो in all जब तीन adjustment होता है तो 1,2,3,4,5 lines हम लिख करते है ठीक है इसके बाद में creditors दिया है हमें 35,000 का तो creditors का amount हम outer column में दिखा सकते है विकास इस पर कोई भी adjustment नहीं है हमारे पास तो creditors 35,000 outer column में आ जाएगा next यहाँ पर दिया हुआ है wages and salaries उस पर भी कोई adjustment नहीं है तो directly outer column में trading account के two wages and salaries 4000 का amount लिखने के time पे careful लेना next हमें दिया bills receivable तो bills receivable को हमें assets के अंदर में लिखना है और उसको amount को भी हम inner column में लिखेंगे क्योंकि dishonored का case है यहाँ पर तो वह हमें क्या करना है minus करना होगा na dishonored होता है बिल तभी bills receivable का amount 22,000 inner column में one line leave कर दिया next यहाँ पर है bills payable जो की लाब्रेट इसके अंडर में आगा इसमें कोई adjustment नहीं है इसलिए इसको directly outer column में हम दिखा सकते bills payable amount जाएगा वह 27,300 उसके बाद में next दिये है discount तो discount जो है वह profit and loss तो यह section में ने divide करके रका तो यह discount के लिए तो एक line leave कर देते gross profit यह gross loss जो भी है उसके लिए उसके बाद में buy discount करकर लिख देंगे buy discount credit side में क्योंकि income है balance भी credit side में दिया हुआ है 400 उपीस next time motive power trading account के debit side में 2 motive power करकर और इसमें adjustment है तो हमें क्या करना है space leave करना है one line leave करना है motive power amount है यहाँ पर motive power का जो amount दिया वो 1350 लाइट लीव कर दिया next उसके बाद में हमें दिया है custom duty trading account के यहाँ पर आएगा to custom duty तो custom duty तो custom duty आउटर कॉलम में amount इस पर कोई adjustment नहीं है उसके बाद में interest जो की credit balance है credit side में दिया तो हमें profit and loss account के credit send में buy interest 1300 देन इसके बाद में हमें दिया हुए यहाँ पर unproductive wages तो जो unproductive wages है वो profit and loss क्योंकि वो indirect expenses हो गया directly factor related नहीं है तो टू अन प्रडाक्टिव wages आउटर कॉलम में 3000 दिखा देंगे next है audit fees तो two audit fees directly outer column में कोई इस पर adjustment नहीं है audit fees 2500 उसके बाद में दिया है rent वो भी outer column में amount चला जगा profit and loss में लिखना है 1,800 देन कन्वेंस इस गीवन वो भी profit and loss में जाएगा कन्वेंस तो थाउजन देन उसके बाद में गुडविल है असेट्स के अंदर में लिखना है मैं गुडविल इस नाथिंग बड़ रेप्यूटेशन और दी फर्म जो फर्म की repetition create किये partners ने तो amount आजएगर 25,000 और आउटर कॉलम में दिखाएंगे नेक्स्ट है copyright ये गुडविल copyright ये सब intangible assets से दिखाएं नहीं देते ये assets लाइसेंस जो लेती है companies ओके देनेक्स्ट है बिल्डिंग एसेट है बिल्डिंग भी एसेट है कॉपिरेट भी एसेट है बिल्डिंग को इनर कॉलम में अमांट को लिखेंगे क्योंकि इस पर डेपेसेशन कैलकुलेट करना है हमें 5 परसेंट एट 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 थाउजन है ये इस जीरो ठीक है फुरा सा क्लारेटी के लिए कंफ्यूजन नहीं हूँ एट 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 थाउजन इसके बाद में पार्टनर डाट इस सुचेता स्लोन तो यह लाप्रिटी स्केंडर में इस इस दे लाप्रिटी साय तो लाप्रिटी के अंडर में लिखनें पार्टनर स्लोन दाट इस सुचेता का लोन है 6150 देन इंवेस्मेंट्स दिये असेट्स के अंडर मिलक लेना है इंवेस्मेंट्स एमाउंट जो आएगा वो 40,000 आउटर कॉलम में लिखा देंगे कैश एट बैंक दिया है 26,000 आउटर कॉलम में लिखा देंगे चिक है इसके बाद में अब आजाएंगे हैं एजस्मेंट्स पर और सबसे पहला अजेस्मेंट क्लोजिंग स्टॉक को क्लोजिंग स्टॉक भॉलम में लिखा देंगे तो यहाँ पर हम लिखेंगे बाइ प्रेडिंग एकाउंट के बाइ गुड्स डिस्टिबूटेड डिस्टिबूटेड आज फ्री सेंपल इस नतिंग बट अडविटिजमेंट जैसे मैं आपसे पहले भी कहता है ये अडविटिजमेंट होता है एक तरीका होता है अडविटाइज करने का अपने प्रेडाक्स को अमाउंट आ जाएगा थ्री ताउजन इसके बाद में मोटे पावर इंक्लूड्स रूपिस फाइव हंड्रेड मोटे पावर में से हमें पहले अडविटिजमेंट थ्री ताउजन हम लिख लेते है प्रॉफिट इन लाउ से काउंड के यहां पर तू अडवर्टिजमेंट अडवर्टिजमेंट का अमाउंट जो है थ्री ताउजन फाइन देन नेक्स्ट जो दिया है वो मोटे पावर को लेकर है तो माइनस करना है मोटी पावर में से जो डेपोजिट्स है वो माइनस 500 माइनस डेपोजिट्स डेपोजिट्स मतलब यह एडवांस हो गया डेपोजिट्स मतलब एडवांस में तो जो भी एडवांस पेमेंट होता है उसे हम assets करकर consider करते है power मोटी power meter का advance power meter का दिया हुआ है इसे assets के अंडर में लिख देंगे power meter deposits of power meter 500 capital एक तरगे से advance में दिया हुआ capital expenditure है now depreciate building 5% minus depreciation at the rate of 5% 88,000 का 5% तो 4,400 होता है कैसे calculate करना है तो आप क्या करोगे depreciation on building तो जो भी building का amount है ये क्यों मैं बता रही हूँ आपको ABT test में भी help होती है ABT test के लिए नेसे सरी तो बिल्दिंग इमाउंट जो है वो 88,000 है multiply करना होता है 5% मतलब 5 upon 100 तो तो इस तो जिरो गोट cancel numerator and denominator के और भी 880 multiply by 5 करोगे तो 4,400 आ जाएगा तो इसके दो इफेक्ट जो आप लोगों को दिखाने है एक तो आपको depreciation करकर profit and loss के debit side में दिखाते हैं और दूसरा जो है minus from building building में से minus करते हैं तो हम यहाँ पर minus कर देंगे 88,000 में से 4,400 माइनस करेंगे तो 83,600 आएगा तो और पर कॉलम में 83,600 अभी यह 4,400 को profit and loss account के debit side में भी दिखा देंगे to depreciation on building करकर to depreciation on building amount डाएगा 4,400 ठीक है इसके बाल next हमें बोला है right off वाला bed dips लेकिन उससे पहले हमें 6th जो adjustment यहाँ पर ऐसा नहीं है कि adjustment order में दिए रहेंगे आपको यह हो सकता है कि पहले 6th adjustment करना है और फिर आप 5th adjustment पर जाओ तो इस सरके से आता है तो आपको careful रहना है पहले bills receivable को क्या करेंगे add करेंगे डेटर में तो यहाँ पर आ जाते हैं डेटर की adjustments को लेकर अब तक सीखे थे कि भी bed dips minus करो फिर RDD minus करो लेकिन यहाँ पर bills receivable पहले आया है तो हमें bills receivable का dishonored का जो केस है dishonored amount जो दिया dishonored of bill 4000 वो पहले add करना है डेटर में से डेटर में add करना है तो add bill dishonored मतला बंदे ने हाथ खड़े कर दिया मैं नहीं दे सकता amount बिल ड्यू डेट के समय पर बिल का पैसा देने के लिए तयार नहीं था हो तो एज़र डेटर उसको एड़ कर दिया तो 51,500 टोटल हो गया अब हम यह bill dishonored जो यहाँ पर add किया तो bills receivable में हमें इसे minus करना तो यहां का यहां हम एजस्मेंट करें एसेट साइड में दूरों एजस्मेंट आ रहें तो यहां पर माइनस एक जीगे पर प्लस किया डेटर में प्लस किया और माइनस करेंगे बिल्स receivable में से तो बिल dishonored 22,000 का टोटल बिल था अलग अलग पार्टी के बिल थे उसमें से 4,000 का बिल जो है इस सहीं पार्टी की भी हो सकते 4,000 का बिल dishonored हो गया 22,000 में से 4,000 माइनस किया तो आउटर कॉलम में 18,000 चला जाएगा यहां का यहां में इस तरीक से अज्जस्ट करना था अभी लेंक्स जो है वह है बेड़ेप्स को लेकर तो हम यहां से करेंगे माइनस न्यू बेड़ेप्स को माइनस करते पहले आर डीडी से पहले बेड़ 2,000 अमाउंट दिया है तो 2,000 माइनस करेंगे तो अमाउंट यहां पे आजाएगा 49,500 चीक है फिल इसमें से हमें माइनस करना है न्यू आर डीडी जो कि हमें 3% बोला न्यू आर डीडी एड़ेट 3% तो इसको कैलकुलेट करेंगे हैं 49,500 पे तो इसका कैलकुलेशन भी मैं आप लोगों को दिखा देती हूं कि कैसे कैलकुलेट करना है अभी बेड़ेप्ट हमने लिखा लिए वह भी अमाउंट हमें लिखना है तो यह पे ला अजिसमेंट दूसरा fusion caf जैस्मेंट से न्यू बेड़ेप्च को लेकर न्यू आर डीडी को लेकर स्वाइब न्यू आर 1485 is the नया RDD तो यह यहां से हमें माइनस करना है New RDD 1485 आउटर कॉलम में जो अमाउंट जाएगा वो 48,000 15 होगा माइनस करके देखना अब यह दोना अमाउंट हमें क्या करना है हमें Profit and Loss Account के डेबिट सेट में लेके जाना है New Bedepts and New RDD अब यहां पर पहले से पूराना तो कुछ हमारे पास था नहीं तो हम डारेक्टली इनको ही लिग देंगे क्यों हम RDD का फॉर्मेट बनाकर टाइम अपना कंजूम करें ठीक नहीं है बेटर है कि हमारे स्पेस भी जो है वो हमारे पास अच्छी का से पेस भी रहेगी तो New Bedepts टू New Bedepts वो फॉर्मेट मैंने आप लोगों को सिखाया कि वो फॉर्मेट होता है कि जब बहुत सारे Old RDD दिया है Old Bedepts दिया है New Bedepts है तो उस केस में Outer Column में 2000 New Bedepts का दिखा देते हैं And 2 New RDD Old कुछ ही नहीं हमारे पास तो हो गए आप करना क्या है तो फटा फटा हमें टोटल करना है हमें देखना है कि सब हमने प्रॉपरली लिख लिया ना एक बार फिर से आपको नजर गुमा ले लिए और आप टोटल करके देखोगे तो आपका जो Credit side का टोटल है वो जादा आएगा 350 रिसी होगा आपको 92,350 और यह साइड का टोटल जब आपका रोगे पैंसल से करके चेक करने का कभी भी पहले तो यहां पर जो टोटल आएगा वो टू लेक 8,200 आएगा टू लेक 8,200 तू लेक 8,200 यहां पर लिकेंगे एंन दोना की बीच का जो डिफ्रेंस है तोटल का टोटल घूयां पर दक में और उन दोना का जो डिफ्रेंस आएगा वो 1,15,850 1,15,850 आएगा माइनस करके आप चेक कीजिएगा fine माइनस करके आप को चेक करना है यह सेम अमाउंट आप लोगों को मिल रहा है के नहीं मिल रहा है 1,15,850 जो है वो ग्रॉस प्रॉफिट है तो 2 ग्रॉस प्रॉफिट ग्रॉस प्रॉफिट ग्रॉस प्रॉफिट ग्रॉस प्रॉफिट प्रॉफिट ग्रॉफिट करते हैं तो प्रॉफिट अन लॉस अकाउंट के क्रेडिट सेड में इसको लिख कर जाएंगे तो यहाँ पर हम लिख देंगे बाइ बाइ ग्रॉस प्रॉफिट ब्रॉफिट ब्रॉट दाउं यहां पर मैं लिखा 1,15,850 ठीक है उसके बाद में हमें क्या करना है यह टोटल यह जो टोटल है इसका टोटल करेंगे प्रॉफिट और लॉस टाउन के साइड का डेबिट साइड का टोटल देख लोगे और स्पेस लिव कर सकते हमारे पस यहां पर काफी स्पेस है हमें प्रॉफिट और लॉस का भी दिखाना है न तो हम और नीचे चले जाएंगे यहां पर अच्छी का से स्पेस लिव करेंगे यहां पर डबल लाइन ले लेते हैं टोटल के लिए डबल लाइन के साथ क्लोज और यहां पर भी तो यहां यह सैट के अमाउंट वैसे भी कम ही दिखाई दे तो इट इस अंडेस्टूट की क्रेडिट सैट का टोटल ही जादा है टोटल क 17,550 एंड डेबिट का टोटल आप पैंसल से करके देखोगे कितना आता है पैंसल से टोटल करोगे तो 20,000 यहां पर आपको 20,185 रिसी होगा 20,185 तो मतलब हमारा जो बैलेंस है वो क्रेडिट बैलेंस हो और क्रेडिट बैलेंस का होना मतलब नेट प्रॉफिट यहां पर प नहीं किया तो भी चलता है क्योंकि यह कैलकुलेशन आप कन्विनेंट के लिए करें अपने कन्विनेंस के लिए करें तो 20,185 इन दोनों का भी डिफ्रेंस जो आएगा यह जो डिफ्रेंस आएगा इस डिफ्रेंस नतिंग बट नेट प्रॉफिट तो यहां पर तू नेट प्रॉफिट टू नेट प्रॉफिट ट्रांसफर टी आरेवडी लिख देंगे ट्रांसफर टू पार्टनर्स के कैपिटल अकॉंट में ट्रांसफर कर रहे हैं लोग तो यहां पर सुचेता को कौन सा रेशियो थ्री तीन पार्ट सुचेता को मिलेंगे गायत्री को कितना मिलेगा गायत्री को मिलेगा टू पार्ट्स तो यहां पर कैल्कुलेशन इस तरीके से आप लोग कर लोगे सुचेता डिफ्रेंस पहले तो इसका, डिफ्रेंस निकालोगी कि मैनस करनी पर डिफ्रेंस के आते हैं यहां पर जो डिफ्रेंस आए睡एगा हुआगा profit जो होगा that will be equals to 97,365 multiply by 3 upon 5 करना है 3 is to 2 का ratio है that is nothing but 3 upon 5 and 2 upon 5 यह होता है multiply by 3 upon 5 करेंगे to calculate करने पर जो amount आपको ratio होगा 5 से इसको divide करोगे जब आप 97,365 को तो आपको 19,473 रिसी होगा उसको multiply कर दो 3 से amount आपका जो है वह आ जाएगा 58,419 and same way आपको गायतरी का निकालना है गायतरी शेर इन नेट प्रॉफिट 97,365 multiply by 2 upon 5 इसको 5 से divide करोगे 97,365 को तो 19,473 वह अपने calculate किया होगा तो दुबारा करने की जो इतनी है तो just मैं बता रहे हूँ 2 multiply by 2 करेंगे तो 38,946 आएगा ठीक है अभी यह balances हम लिख लेंगे 58,419 and 38,946 को हम यहाँ पर दिखा लेंगे present कर देंगे amount को 58,419 and 38,946 ठीक है अभी capital accounts में आऊँगे सुचिता के liabilities के अंदर में आऊँगे मतला capital accounts के अंदर में लिखोगे add net profit सुचिता का net profit है 58,419 and गाहित्री का net profit है add net profit इसके share में जो इसके हिसे में profit आया वो 38,946 तो यहाँ पर आजाएगा total आप outer column में total ले लोगे क्योंकि finally अभी हमें balance sheet tally करनी है total करके देखना है कि tally हो रहे हैं तो 3,419 इसका total करोगे 75,000 plus 58,419 and इसका जो total आएगा वो 78,946 हो गया अभी क्या करना है लाब्रेटीस को close करो liabilities side को total करके देखो and asset side का भी total करके देखो same आना चाहिए 9 plus 6 15 का 5 carry over 1 इस तरीके से आप लोगो total करके देखना है ठीक है यहां का यहां आप total करोगे यहां दूसरे जिगे पर amount को लेकर जाके total नहीं करना है students वैसे करते हैं don't do that आपका time waste होगा time भी और आपका क्या है कि confidence भी down रहता है और amount यहां से लिखने के time पर error कर सकते हैं तो better आप यहां का यहां pencil से total करके देखो check करो कि दोनों साइड सेम आया कि नहीं है तो इस तरीके से आपके balance ही हो जाएगी अभी आपको working note का screenshot लेना है तो working note का screenshot ले सकते हैं आन वीडियो को लाइक करना है शेर करना नहीं बुलना है शेर इसलिए करना है ताकि आपके friends भी अगर आपको फायदे का लग रहा है तो आपके friends को भी इसका benefit लेने दो सेलिए करना है फ्रेंड्स के साथ ताकि वो भी अच्छा perform कर सके अपने एक्जाम में आपको screenshot ले लीजिए तो थैंक यू वेरी मच गौद ब्लेस्यों डियर स्टूडिन्स